हेलो फ्रेंड्स, राजस्थान अधीनस्थ मंत्रालय कर्मचारी चयन बोर्ड ने suchna sahayak vacancy 2023 का नोटिफिकेशन निकाल दिया है और इसके साथ ही आप लोग वो जो है एक सूचना सहायक का जो है vacancy आप भरेंगे। लेकिन इस वीडियो में हम जो मेन खास बात करेंगे वो है कि क्या वर्णनात्मक यानी कि जो सब्जेक्टिव यानी कि जो आप जिनके आंसर्स आप लिखकर बताते हैं, क्या ऐसे प्रश्न भी इस एग्जाम में शामिल किए जाएंगे। अब आखिर ये बात आई कहाँ से, तो अगर आप नोटिफिकेशन चेक करेंगे तो नोटिफिकेशन को आइए हम चेक करते हैं पहले और पता लगाते हैं कि ये प्रश्न उठा कहाँ से कि क्या वर्णनात्मक प्रश्न भी इस बार सूचना सहायक की vacancy में शामिल किए जाएंगे। और उसके आगे फिर हम बात करेंगे कि कितना प्रतिशत रेशियो रहेगा कि सब्जेक्टिव टाइप के जो क्वेश्चंस हैं वो इस बार सूचना सहायक 2023 की vacancy में शामिल किए जाएंगे। तो एक बार हम निगाह डालते हैं हमारे नोटिफिकेशन पर। ये फ्रेंड्स सूचना सहायक vacancy का नोटिफिकेशन है, ठीक है। आप इस नोटिफिकेशन को बोर्ड की वेबसाइट से आप देख सकते हैं। इस नोटिफिकेशन को आप अच्छे से पढ़िए और आपके जो भी डाउट्स हैं वो क्लियर हो जाएंगे। हम बात कर रहे थे कि क्या जो क्वेश्चन पेपर है उसमें सब्जेक्टिव यानी कि वर्णनात्मक यानी कि जिनका हम लिखकर लाइंस में लिखकर हम जिनका हम आंसर लिखते हैं तो क्या वो इस टाइप के क्वेश्चन शामिल किए जाएंगे। तो पहले हम इस चीज़ को देख लेते हैं कि आखिर ये चीज़ कहाँ पे इसमें मेंशन की गई है। तो फ्रेंड्स जब आप थोड़ा सा नीचे आएंगे तो एक इसमें टॉपिक दिया हुआ है सामान्य मार्गदर्शन के लिए टिप्पणी। मैं इसको थोड़ा जूम कर देता हूँ। तो फ्रेंड जब आप सामान्य मार्गदर्शन के लिए टिप्पणी जब आप उसको पढ़ेंगे तो यहाँ पर बिंदु संख्या तीन देखिए, परीक्षा के प्रश्न पत्र के प्रश्न बहुविकल्पी यानी कि multiple choice प्रकार या फिर वर्णनात्मक प्रकार या दोनों प्रकार के हो सकेंगे। तो बोर्ड ने ये लिख दिया है बिंदु संख्या तीन पर, पेज नंबर तेरह पे आ जाइए आप, तो वहाँ पे आप बिंदु संख्या तीन को पढ़ेंगे, ठीक है। उसके बाद बिंदु संख्या चार को आप पढ़ते हैं तो परीक्षा के प्रश्न पत्र जिसमें लिखा हुआ है कि पत्रों के समस्त वर्णनात्मक प्रश्नों में शब्दों की समुचित मितव्ययता के साथ की गई सुव्यवस्थित, प्रभावशाली तथा सही अभिव्यक्ति को महत्व दिया जाएगा। तो बोर्ड ने जो है अपने नोटिफिकेशन में लिखा है कि multiple choice questions और जो आपके सब्जेक्टिव क्वेश्चंस हैं वो भी शामिल किए जा सकते हैं। तो बोर्ड के नोटिफिकेशन में ये क्लियर है। अब सेकंड थिंग हम बात करते हैं कि कितना परसेंट रेशियो रहेगा। जो है 99% चांस हैं कि वो आपके multiple choice question के रहेंगे, और लेकिन एक परसेंट चांस क्योंकि बोर्ड ने लिखा है तो हो सकता है कि वर्णनात्मक प्रश्न आ जाए, लेकिन मैं नाइन्टी नाइन परसेंट की आ, मैं बात कह रहा हूँ और ये मैं अपने रिसर्च के आधार पर कह रहा हूँ। तो आइए मेरा रिसर्च क्या है देखते हैं।
फ्रेंड्स, 2018 से पहले एक एग्ज़ाम हुआ था 2013 में। तो 2013 वाला जो ia का यानी कि सूचना सहायक का जो एग्ज़ाम हुआ था वो ऑनलाइन था और ऑनलाइन मोड पे वो एग्ज़ाम हुआ था। तो उसमें जितने भी क्वेश्चंस थे 200 क्वेश्चंस थे, 200 क्वेश्चंस के 200 क्वेश्चंस ही पूरे के पूरे जो है multiple choice टाइप के थे। वहाँ पर सब्जेक्टिव यानी कि कीबोर्ड से टाइप करके आंसर्स को लिखने का ऐसा कोई वहाँ पर नहीं था। अब हम बात हम 2018 के नोटिफिकेशन को चेक कर लेते हैं, क्या 2018 के नोटिफिकेशन में इस चीज़ को लिखा गया है। तो 2018 का जब आप नोटिफिकेशन खोलेंगे तो आप इसमें देखेंगे तो इसका पेज नंबर आप 10 खोलेंगे तो पेज नंबर 10 में आप देखिए यहाँ पर भी वही बात आपको आ, ये देखिए पेज नंबर 11 पे ही है। अब मैं इसको थोड़ा बड़ा कर देता हूँ। तो ये देखिए जो 2018 का जो ia का यानी सूचना सहायक का जो नोटिफिकेशन आया था उसमें भी बिंदु संख्या 3 परीक्षा के प्रश्न पत्र के प्रश्न बहुविकल्पीय या वर्णनात्मक प्रकार या दोनों प्रकार के होंगे, ठीक है। और बिंदु संख्या 4 प्रश्न परीक्षा के प्रश्न पत्र सेम वही लाइन लिखी हुई है, पत्रों के समस्त वर्णनात्मक प्रश्नों में शब्दों की समुचित मितव्ययता के साथ की गई सुव्यवस्थित प्रभावशाली तथा सही अभिव्यक्ति को महत्व दिया जाएगा, ठीक है। तो 2018 वाला ही इन्होंने जो नियम है ये कॉपी कर लिया है। सामान्य मार्गदर्शन के लिए टिप्पणी, आप ये चारों बिंदु वहाँ से उठाए गए हैं, चारों क्या बल्कि ये जो नोट वाला है ये नोट वाला भी वहीं से ही उन्होंने उठाया है, आपको देख सकते हैं, मिलान कर सकते हैं। तो जब हम पुराने एक्सपीरियंस की तरफ जाते हैं तो 2018 वाला जो पेपर हुआ था वो भी कम्प्लीटली multiple choice question वाला हुआ था, है ना, और उसमें किसी प्रकार का सब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं था, वर्णनात्मक प्रश्न नहीं था। तो इस हिसाब से आ, देखा जाए तो वर्णनात्मक प्रश्न ही सॉरी multiple choice question का जो रेशियो रहेगा, बल्कि कह सकते हैं हंड्रेड परसेंट ही जो है आपका पेपर जो है वो multiple choice वाला क्वेश्चन वाला होने वाला है, ठीक है। लेकिन बोर्ड ने लिखा है और अगर बोर्ड का इस तरफ ध्यान जाता है या बोर्ड के जो जो एग्जामिनर्स हैं जो इसको तैयार कर रहे हैं पेपर को, अगर वो इसमें प्रावधान रखना चाहते हैं तो बहुत ही कम चांस है कि वो वर्णनात्मक प्रश्न को उसमें शामिल करते हैं। अब वर्णनात्मक प्रश्न अगर शामिल करते हैं तो आपको इस बात की चिंता होगी कि मेरी हैंड राइटिंग ख़राब है। तो आइए हम 2023 की नोटिफिकेशन की बात चलते हैं। 2023 के नोटिफिकेशन के पेज नंबर 13 पर हम बात करें और इनकी जो वर्णनात्मक प्रश्नों के संबंध में जो नियम है उसको हम अगर उसको हम अगर ध्यान से देखें तो आप देखेंगे कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि पत्रों के समस्त वर्णनात्मक प्रश्नों में शब्दों की समुचित मितव्ययता के साथ की गई सुव्यवस्थित, प्रभावशाली तथा सही अभिव्यक्ति को महत्व दिया जाएगा। यानी कि आप जो आपकी राइटिंग के बारे में सोच रहे हैं तो कि मेरी हैंड राइटिंग बहुत ज़्यादा ख़राब है, मैं लिखता क्या हूँ, सामने वाला उसको समझता क्या है, तो आप राइटिंग को तो भूल जाइए। आपको बस इतना सा करना है कि थोड़ा सा सही लिखना है ताकि सामने वाले को समझ में आ जाए। अब प्रश्न का उत्तर तो एक ही रहेगा, लेकिन आपको अंक ज़्यादा किस क्यों मिले? तो आपको अंक ज़्यादा इसलिए मिलेंगे कि आप जो क्वेश्चन पूछा गया है उस क्वेश्चन के अनुसार ही चाहे शब्द कम लिखो चाहे शब्द ज़्यादा लिखो, इसका कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। लेकिन जो प्रश्न पूछा गया है उसका आंसर आप दो लाइन में लिख देते हैं और वो आंसर एकदम करेक्ट है तो भी वो इफेक्टिव होगा और व्यवस्थित होगा। सामने वाले को जो आपका जो रिजल्ट बनाएगा, जो रिजल्ट कॉपी चेक करेगा, उसको पढ़ने में आसानी होगी और क्वेश्चन का आंसर उसको सटीक लगता है तो वो आपको ज़्यादा नंबर देगा। और अगर आप अपने क्वेश्चन के जो जो क्वेश्चन कहना चाह रहा है, अगर आप उस टॉपिक से भटक जाएंगे और अनावश्यक आप पाँच छः सौ लाइन भी लिख के आएंगे तब भी आपको जो है मार्क्स नहीं मिलने वाले हैं। तो साफ साफ लिखा है इन्होंने, प्रभावशाली और सही अभिव्यक्ति। सही अभिव्यक्ति से मतलब क्या है? आपका प्रेजेंटेशन। आपने बहुत ज़्यादा लिख दिया लेकिन आप उस बात को कह नहीं पा रहे, वहाँ पर बता नहीं पा रहे। और अगर आपने दो लाइन में अपना आंसर ख़त्म कर दिया लेकिन आपने वो बात जो पूछना चाह रहे हैं वो आपने अपनी बात रख दी है, तो आपको ऑब्वियसली बात है कि आपको नंबर ज़्यादा मिलेंगे। लेकिन ये सब सेकेंडरी चीज़ें हैं, आपको ज़्यादातर जो मेहनत करनी है वो multiple choice questions पे ही करनी है। मैंने फिर पहले ही बता चुका हूँ कि 2018 में भी ये नियम था, 2018 की ये पूरी की पूरी कॉपी है। ये यहाँ से सामान्य मार्गदर्शन के लिए टिप्पणी यहाँ से इन्होंने पूरा कॉपी किया है और ये यहाँ तक जो है नोट तक पूरा इन्होंने कॉपी कर लिया है। ये गवर्नमेंट की पॉलिसी होती है कि वो नियम उसमें इन्वॉल्व करती है, ठीक है। और प्रावधान भी है, एक परसेंट चांस तो है ही, अगर उन्होंने बोर्ड ने अगर नोटिफिकेशन में लिखा है तो एक परसेंट चांस तो है ही। तो आप जो है अपने राइटिंग को लेकर बिल्कुल ही परेशान ना होएं, आपको केवल सही और करेक्ट उत्तर लिख के आना है, चाहे वो दो लाइन का ही हो, ठीक है। और आपको जो ज़्यादा फोकस करना है वो multiple choice questions पे करना है, ठीक है। तो multiple choice questions का मैं बहुत जल्दी वीडियो लाने वाला हूँ ताकि आपकी अच्छे से तैयारी हो सके। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। बने रहिए ए एन टी videos.